Sahitya Nidhi में आज सुनिए देश के मशहूर लोक कथाकार श्री विजयदान देथा उर्फ बिज्जी जी की लिखी हुई कहानी राजीनामा। बढ़ती उम्र के साथ साथ ज़िंदगी की घटनाएँ समय की राख तले दबती जाती हैं, पर कभी कभी ठेठ बचपन की कोई बात सारी उम्र नहीं बूझती, राख के नीचे ज्यों की त्यों जगमग करती मिल जाती है। आज तो मैं एक लेखक की मर्यादा निभा रहा हूँ, पर उन दिनों कोरा मोरा एक पाठक ही था। पढ़ने लायक कोई किताब हाथ लगी नहीं कि गट गट आंखों से पी जाता। शायद नौवीं कक्षा में पढ़ता हूँगा तब की बात है। मैं खुद तो घर पर ही रहता था, पर संगी साथियों से मिलने की उमंग में दूसरे तीसरे दिन चारण हॉस्टल का चक्कर काट आता। स्वभाव तो सभी लड़कों का अलग अलग होता है, पर बासनी गांव का रामकरण एक बेढब स्वभाव तथा निराली सूरत का लड़का था। मतीरे की तरह गोल सफा चट खोपड़ी, लंबी चोटी, थुलथुल शरीर, कील मुहासों से भरा गोल चेहरा, मिची मिची आंखें, मानो उस तरह से चीरा देकर अंदर बिठाई गई हूँ। किसी से भी अधिक मेल मुलाकात नहीं, एकल खोरा। बतलाने पर भी मुश्किल से बोलता, अपने ही दंद फंद में उलझा हुआ। मन करता तभी एक चमचमाता कांच लेकर मुंह के सामने रख लेता और हाथों के इशारे करते हुए अपने प्रतिबिंब से देर तक बातें करता रहता। संगी साथी जब तक चिढ़ाते, पर वो किसी की भी परवाह नहीं करता, मानो पत्थर से कहा गया हो। मनी मन मंद मंद मुस्कुराता रहता। सभी कमरों में अक्सर उसकी चर्चा चलती रहती थी। सुनते सुनते मेरे पास काफ़ी मज़ेदार मसाला इकट्ठा होता गया। कांच में टुकुर टुकुर इस प्रकार अपनी सूरत देखता मानो वो कोई दूसरा ही लड़का हो, और इस तरह निशंक बातें करता गोया किसी मित्र से बातें कर रहा हो। एक दफ़ा फटी हुई चुनरी के चिथड़े से रंजी झाड़ कर मेज पर कांच रखा। सामने कुर्सी पर बैठकर कुछ देर अपना प्रतिबिंब निहारता रहा। फिर होंठ मुलमुलाते हुए पूछा, बता इस बार तिमाही में फेल कैसे हुआ? मुंह उतार कर धीरे से जवाब दिया, मैं अकेला ही तो फेल नहीं हुआ, कक्षा में आधे से ज़्यादा लड़के फेल हुए हैं। उसने आंखें तरेर कर तीखे स्वर में फटकार बताई, दूसरे गए भाड़ में, तुझे उनसे क्या लेना देना, अपनी हैसियत के अनुसार चलना चाहिए। तुझे मालूम नहीं घर में कितनी तंगी है, भरपेट खाना न खाकर घर वाले तुझे पढ़ाते हैं और जनाब को कोई परवाह ही नहीं। पर्चे बहुत कठिन आए। क्या तेरे अकेले के लिए ही कठिन आए, बाकी लड़के कैसे पास हुए? मेहनत तो काफ़ी करता हूँ, इम्तिहान के नाम से ही जूड़ी चढ़ती है, जो आता है वो भी भूल जाता हूँ। शहर में आकर बातें बनाना तो खूब सीख गया, ढंग से मन लगाकर पढ़ाई करेगा तो तू ही सुख पाएगा। कान खोलकर साफ सुन ले, आगे कोई गलती की तो तू तेरी जाने।
एक बार वो दो तीन घड़ी दिन चढ़े देर से उठा तो उसे बहुत बुरा लगा। जल्दी जल्दी बिना साफ किए ही कांच सामने रखा और दांत पीसते हुए पूछा, रात को इतनी देर से क्यों आया? जरूर सिनेमा देखने गया होगा। जरा देर से आया नहीं कि आपको झट सिनेमा का शक होता है। तो सच बता, तू कहाँ गया था? माथे में बल डाले कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, घोड़ों के चौक मौसी जी से सांझ को मिलने गया था। मैं तो खूब इनकार करता रहा, पर उन्होंने बिना ब्यालू किए आने ही नहीं दिया। फिर मुझे थोड़ी ऊँघ आ गई। जगते ही सीधा हॉस्टल की तरफ भागा। विश्वास ना हो तो तुझ पर और विश्वास, मैंने सब पता कर लिया है। करनी दान और राम बख्श के साथ हजरत चार बजा टाकीज में पधारे थे। तुझे कितनी बार समझाया, इन लफंगों के साथ मत किया कर। मेरे सामने झूठ संवारना चाहता है? तू कहे तो उन्हें रूबरू बुलाकर पूछूं। ये बात सुनते ही कांच वाली छाया का मुंह उतर गया। आंखें नीची करके इधर उधर झांकने लगा। फिर दोनों हाथों से कान पकड़कर कहने लगा, कल भारी भूल हो गई, अब कभी गलती नहीं होगी, आज माफ़ कर दो। माफ़ करने पर तो उल्टा और बिगड़ेगा। एक बार ठीक से मरम्मत हो जाए तो फिर कई दिनों तक निश्चिंत। निर्लज्ज को लाज शर्म से वास्ता ही नहीं। गांव के सगे संबंधी दुश्मनों से भी बदतर हैं। उनका वश चले तो गांव ही छुड़ा दें। घर वालों की सब आस तुझ पर टिकी है। ज्यों त्यों वकालत पास कर ले तो घर वालों की तकलीफें सार्थक हों, वरना सबकी आस पर पाला पड़ेगा, सो तो पड़ेगा ही, पर तेरी गत भी कम नहीं बिगड़ेगी। वही हंसिया, वही घास, वही कुल्हाड़ी, वही लकड़ी, वही हल, वही धूप, वही पसीना, वही लू और वही झोपड़ी। ठीक मन लगाकर नहीं पढ़ा तो तेरे कांटे तेरे ही चुभेंगे। फिर मिची आंखें फाड़ कर कांच के सामने देखता, भला इसमें मुंह फुलाने की क्या बात है, भलाई की बात भी कड़वी लगती है। ये दिन तो कुलाचे भरते निकल जाएंगे, फिर बेहद मुसीबतें उठानी पड़ेंगी। अरे कांच में गधे का चेहरा कहाँ से उभर आया? कहीं पीछे कोई गधा तो नहीं खड़ा है? उसने झिझक कर पीछे देखा, कुछ भी तो नहीं। फिर सामने मुंह करके अपना ही चेहरा साफ दिखता, जगह जगह कीले ही कीले। ओह, कुत्ते की तरह कान इतने लंबे कैसे हो गए? आंखें बंद करके वापस खोलता तो कान फिर वैसे ही हो जाते। कान की लौ पकड़कर बार बार जोर से खींचता, चिट्टी उंगली से कान का मैल निकालता। एक बार देशी ठर्रा पीने से मिचरी आंखों में भी रंग आ गया। कांच में देखा तो शक्ल अनजानी सी लगी। नज़र गड़ाकर पूछा, तू कौन है भाई? तू है वही मैं हूँ। मैं हूँ वही तू है? हाँ। फिर मैंने पहचाना क्यों नहीं? वो तो तू जाने, शायद दारू पीने से आंखों की रंगत बदल गई हो। क्या तूने फिर दारू पी? मैंने नहीं पी, तूने पी।
उसके बाद दोनों हाथों से सिर पकड़े वो थोड़ी देर बैठा रहा। फिर मुश्किल से हिम्मत करके उसने कांच की तरफ़ देखा। सिर पर ये दो सींग कैसे उगाए? आगे देखने की हिम्मत नहीं हुई। कुर्सी से झट उठ खड़ा हुआ, अपने हाथ से छुपाई हुई बीड़ी माचिस लाकर वापस कुर्सी पर बैठ गया। उल्टी बीड़ी सुलगा कर लगते ही दो तीन कश खींचे। धुएँ के छल्लों से कांच की चमक धुंधली पड़ गई। इस बार कांच में बकरे का चेहरा नज़र आया, लटकते हुए कान, सिर पर दो नुकीले सींग। कहीं इस कांच की रंगत तो नहीं बदल गई? वो झुंझला कर खाट पर लेट गया। फिर उसने काफ़ी दिनों तक कांच नहीं देखा। एक बार गुस्से में तमतमा कर उसने कमरे का ताला खोला, ठोकर से दरवाज़ा उघाड़ बस्ते को खाट पर पटक दिया। कांच सीधा करके सामने कुर्सी पर बैठ गया। कांच पर गर्द ही गर्द जमी थी। अकस्मात उस गर्द के भीतर से एक चेहरा प्रकट हुआ। उस पर नज़र पड़ते ही वो कहने लगा, आजकल साहबजादे छोकरियों के पीछे भटकने लगे हैं। अब तो पूरी बात ही बिगड़ गई। जो भी बात हो मुझे साफ साफ बता दे, वरना आज तेरी शामत है। सरकारी सड़क पर मेरे अकेले के पट्टे नहीं हैं, बहुत से आदमी इधर उधर चलते रहते हैं। मैं किस किस का ध्यान रखूं? तूने खास ध्यान रखकर पीछा किया, तभी मुझे इतना गुस्सा आया। पहले तो कभी मैंने ऐसा उलाहना नहीं दिया। बेशक तूने नई विद्या कब सीखी? घर वालों ने कुछ भरोसा करके यहाँ भेजा और तूने ये गुल खिलाए। हरामखोर हरामखोर, अब भी तू मुझे मुंह दिखाता है? ऐसी बात है तो आप मुंह देखते ही क्यों हैं? मैं तो डर के मारे सामने नहीं आना चाहता, पर आप ना माने तो मैं क्या कर सकता हूँ। मुंह जोर कहीं का, मेरे सामने जबान चलाता है। खबरदार, ज़्यादा बकवास की तो जबान खींच लूँगा। ये बात कहकर वो गुस्से से होंठ चबाने लगा। फिर दो तीन मर्तबा गमछा झटक कर कांच की धूल झाड़ी। चेहरा मानो उल्टा उसे ही आंखें दिखाने लगा हो। चोरी और सीना जोरी। थोड़ी बहुत भी शर्म हया हो तो चुल्लू भर पानी में डूब मर। घर वाले तो छाछ दलिया खाकर जैसे तैसे जून पूरी करते हैं, जनाब के लिए घी भेजते हैं, गोंद के लड्डू भेजते हैं। उनके सपनों के साथ दगा करके तू छोकरियों के पीछे डोलता फिरता है। मेरे भी तो कुछ सपने होंगे। तेरे कैसे, क्या सपने हैं? सपनों जैसे सपने, मेरी उम्र के मुताबिक सपने। फिर घर वालों के सपनों का क्या होगा? घर वाले जाने। तू कुछ नहीं जानता? नहीं, मैं तो अपने सपनों के अलावा दूसरी बात नहीं जानता। चंडाल, तू इतनी बातें कब सीख गया? ये बातें आप ही आती हैं, कहीं सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बकवास बंद करता है कि लगाऊं दो चार थप्पड़?
ये बात कहते उसे गुस्सा आ गया। तड़ातड़ पांच सात एक लाफे रसीद कर दिए। गाल लाल हो गए, आंखें छलछला आईं, आगे शक्ल देखने का साहस नहीं हुआ। थोड़ी देर सिर झुकाकर बैठा रहा, फिर गर्दन उठाकर मिची मिची आंखों से कांच की ओर देखा। अभी तक गाल लाल थे। तीन चार एक कीले फूट गई थीं। आखिर हिम्मत हारते हुए अंतिम धमकी दी, अब कभी छोकरियों के पीछे डोलते देखा तो गर्दन मरोड़ दूंगा। कुछ उत्तर नहीं मिला। आंखों में आंखें डालकर वो अपना प्रतिबिंब तब तक देखता रहा जब तक कि शीशे वाला चेहरा धीरे धीरे लुप्त नहीं हो गया। कि अचानक वो झिझक कर खड़ा हो गया, बड़बड़ाते हुए कहने लगा, ये कैसी अनहोनी बात हुई, कांच में अपना चेहरा ही नहीं दिखाई देता। फिर वो बावले की तरह दौड़ता हुआ हॉस्टल के बाहर गया, हलवाई की दुकान से एक दही थड़ी और एक लड्डू लाया। वापस कुर्सी पर बैठकर कांच में देखा तो चेहरा साफ दिखाई दिया। गालों की ललाई काफ़ी कम हो गई थी। अब रिसाना छोड़, ले ये मिठाई खा ले। मैं कुछ नहीं खाऊंगा, मुझे मारा क्यों? अभी कहाँ मारा है, बदमाशी करेगा तो और मारूंगा। फिर ये झूठा दुलार क्यों, हाथ ना थके तब तक मारे जाओ। ले खा ले, ज़्यादा जिद मत कर, नहीं तो और मार पड़ेगी। कांच वाला प्रतिबिंब मुंह फुलाकर बोला, हरगिज नहीं खाऊंगा, जो करना हो सो कर लो। अरे मूर्खों के बादशाह, मैं तेरे भले की खातिर ही इतनी मगजमारी कर रहा हूँ। तेरा मेरा भला कौन सा अलग है? क्या तू मुझसे अलग नहीं है? नहीं, अपन दोनों एक ही हैं, फ़कत यह शीशा ही मुसीबत की जड़ है। मेरा कहा मान, मैं तुझे खुश करने के लिए ही मिठाई लाया हूँ, ले खा ले। पहले इस कांच के टुकड़े टुकड़े करके बाहर फेंक दीजिए, फिर मैं आपका कहा कभी नहीं टालूंगा। हाँ, वचन देता हूँ। फिर राम जाने उसके सिर पर क्या खब्त सवार हुई कि कपड़े धोने की मोगरी से उस कांच के टुकड़े टुकड़े कर दिए और गली में फेंक कर खुशी खुशी वो मिठाई खा ली। उसके बाद जब कभी मिठाई खाने का मौका आया, उसने कभी हील हुज्जत नहीं की। उसी दिन से दोनों के बीच एक ऐसा पुख्ता राजीनामा हो गया था। और आज उसी राजीनामे का ही करिश्मा है कि एक अकिंचन थानेदार होते हुए भी लोग बाग उसके पास पाँच लाख रुपए की पूंजी कूदते हैं। अभी आप सुन रहे थे विजयदान देथा उर्फ बिज्जी जी की लिखी हुई कहानी राजीनामा।